तो सभी को नमस्कार, जय स्री राम, जय हिन, जय जवान, जय किसान, तो देखिए आज हम फिर से अपने ही खेत में आये हैं, आपने पिछले वीडियो में देखा हूंगा, हमने इसमें जो है मट्रेल डाला था, जो है अप लग चुका है, आज हो रही है बारिश, जिसके वज हो चुके है, चार या पाच दिन, जिसमें पानी भी आया था, तीन-चार दिनों से पानी भी चल रहा है, और गनेश जी का विसरजन भी हुआ कल, तो देखिए जो केली का जो मट्रेल है, वो लग चुका है, थोड़ा-थोड़ा जो लग रहा है, दीरे-दीरे, तो जो है, अपना घुल चुका है, खाद, तो यह देखिए इधर की केली जो है, ग्रोध पकड़ लिए उपर की ओर, तेजी से ग्रोध कर रही है, तो देखिए इधर भी, इधर का भी मट्रेल जो है, लग बंख आदा तो लग लगी चुका है, आदा वाकी है, आदा घुल तो देखिए हमने जो यहां कुटार के साइड में जो केली थी हमारी जो उठने ही पा रही थी यहां कुटार होने के वज़े से तो हमने इसमें जो डीएपी था वो ज्यादा मातरा में दलवाया था ये देखिए यह डीएपी हमने इतनी जगा में ज्यादा मातरा में दलवाया था तो यह देखिए कुछ हद में इसमें परिवर्तन आया है जो की जाड़ जो है थोड़े ग्रोथ कर रहे है उपर अब और देखते हैं कुछ दिनों बाद और ग्रोथ करेंगे अभी ठीक तरीके से गुला नह नहीं रही थी इसलिए हमने पर मेटरेल दलवाया था जो अब उठेंगी देखिए यह इलागा यहां पर जो हमारी केली है एकदम तेजी से ग्रोथ कर रही है अब हम जाएं आरू के साइड आरू किस तरह ग्रोथ कर रहे है दिखाते आपको तो देखिए यह हमारी यहां त सब लोग कहते कि आरू बहुत आगे चलके अच्छे जो है जाड़ बनता इसका तो वीडियो अच्छा लगा तो सब लाइक जरूर करना और चैनल पर नहीं तो जरूर सब्सक्राइब करना मिलता है नेक्स्ट वीडियो में जब तक कि लिए जय जवान जय किसान भन्यवाद करते हैं